Hello friends, Kiran the knitter पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज का जो वीडियो है इस जैकेट का लास्ट वीडियो है। इस वीडियो में फ्रेंड्स हम आर्म होल का बॉर्डर कैसे बुना जाए और इसके फंदे कैसे उठाए जाएं वो देखेंगे और कितने फंदे हमें उठाने चाहिए वो सब इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। इसका जो बॉर्डर है आर्म होल का बिल्कुल हटके होने वाला है। बहुत सारे व्यूअर्स की ये फरमाइश भी थी कि आपने जो है सुई से सिलने वाला यानी कि double border का बताया है हर वीडियो में, तो प्लीज़ हमें सिंपल जो बॉर्डर होता है जिसमें सीधा सीधा हम बंद कर देते हैं सिलाइयों से वो वाला भी बताया जाए। तो उसमें फ्रेंड्स फंदों का फ़र्क रहता है। ये जो हम सिलाइयों से बंद करते हैं लास्ट में, इसमें थोड़े फंदे हम कम उठाते हैं और जो हम सुई से बंद करते हैं डबल करके उसमें हम थोड़े फंदे ज़्यादा उठाते हैं, ये इसमें फ़र्क रहता है। और फ्रेंड्स ये आपको मैं यहाँ पे दिखाती हूँ, ये देखिए एक मैंने इसका जो है आर्म होल बना लिया है। देखिए फ्रेंड्स ये एक शोल्डर मैंने बना रखा है, तो मैं आपको इसको पहले मेज़र करके बता देती हूँ। जब हमने ये शोल्डर अभी बनाया नहीं था, इसमें बॉर्डर नहीं बनाया था, तो फ्रेंड्स मैंने आपको माप के दिखाया था पिछले वीडियो में कि ये जो शोल्डर है ये हमारा साढ़े आठ बना है, यानी कि इसको यहाँ से अगर मापते हैं तो स्टार्टिंग से इसमें जो हमने इसकी डिक्रीजिंग ली है इसको भी साथ में लेते हुए अगर मापते हैं तो यहाँ से लेके ऐसे गोलाई में यहाँ तक साढ़े आठ हमारा शोल्डर बना था। और फ्रेंड्स इसकी जब हम इसका आ, ये बुन लेते हैं, बॉर्डर बुन लेते हैं तो थोड़ा सा कम होता है ये। तो ये ऐसे अब अगर हम माप के इसको देखते हैं तो यहाँ पे मैं आपको माप के दिखाऊँ, अभी मैंने पहले भी माप के दिखाया था, तो यहाँ पे लगभग साढ़े सात इंच हमारा ये शोल्डर बना है। तो फ्रेंड्स आप अपना शोल्डर माप के देख सकते हैं, उसी हिसाब से शोल्डर बना सकते हैं। ये तो ठीक ठीक सा शोल्डर है, अगर मोटे बंदे का किसी का शोल्डर बनना है तो फ्रेंड्स आपको ये जब आप ये शोल्डर इसका ये बना रहे हैं तो यहीं से आपको थोड़ा लंबा बनाना है, तभी ये सही आएगा। तो ये ना हो कि अगर मोटे बंदे के लिए बना रहे हैं तो शोल्डर छोटा पड़ जाए। तो ये मैंने अभी इसीलिए मैंने आपको इसका बॉर्डर माप के दिखा दिया है कि साढ़े सात इंच इसका ये शोल्डर आया है बन के एक तरफ से। ये देखिए ऐसे एक तरफ से साढ़े सात है। तो मोटे बंदे का बनाना हो तो यहीं से आपको ये इसकी पहले से लंबाई बढ़ानी पड़ेगी, नौ रखनी पड़ेगी, सवा नौ रखनी पड़ेगी, तभी ये शोल्डर आपका आएगा। तो यहाँ पे फंदों का भी फिर रहता है। मैंने एक साइड के जो फंदे हैं यहाँ से यहाँ से लेके यहाँ तक पचास फंदे मैंने रखे हैं, इधर भी पचास रखे हैं, तो ये हो गया टोटल सौ फंदा। और बीच में एक मैंने शोल्डर पे लिया है तो वन हंड्रेड वन का मैंने ये शोल्डर बनाया है। तो अगर आप किसी मोटे बंदे का बनाते हैं तो आपको इसके फंदे भी फिर बाद में ज़्यादा रखने पड़ेंगे, क्योंकि शोल्डर की लंबाई आप ज़्यादा रखोगे तो फंदे भी ये ज़्यादा ही आएंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने आपको मेज़रमेंट का इसमें सारा बता दिया है, तो आप उसी हिसाब से मेज़र करके अपना शोल्डर बनाइए। फिर आप बाद में ना बोलना कि हमारा शोल्डर छोटा पड़ गया है, फिर बाद में सारा गलत हो जाएगा, तो उसमें आपको उधेड़ना बहुत मुश्किल टफ लगता है। तो आप इसको माप के बनाएंगे तो आपका बहुत बढ़िया आएगा। तो यहाँ पे हम यहाँ अटैच कर लेते हैं वूल शोल्डर आर्म होल बनाने के लिए। ये देखिए ऐसे हम निकाल के लाएंगे और यहाँ पे हम गांठ लगा देंगे। ये बहुत इजी रहता है, अगर आप फुल मेज़रमेंट के साथ चीज़ बनाएंगे तो आपका बहुत बढ़िया आएगा, बिल्कुल भी कहीं से छोटा या बड़ा नहीं होगा। जैसे मैं आपको दिखाती हूँ उसी हिसाब से आप मेज़रमेंट बनाइए। ये मेज़रमेंट तभी मैंने बताया है कि बाद में आप परेशान होते रहते हैं कि हमारा शोल्डर तो इतना था तो ये इतना बन गया, इसलिए मैंने आपको माप के दिखा दिया कि इतना शोल्डर इसमें बनेगा। तो यहाँ देखिए मैंने एज पे बिल्कुल यहाँ देख सकते हैं आप अटैच कर लिया और यहीं से हम फंदा उठाना स्टार्ट करेंगे। देखिए ऐसे ऐसे करते हुए अब आप देख सकते हैं कि हमारे पास ये चेन है, यहीं पे आप एक एक चेन पे फंदा उठाते जाएंगे। आपने जो फंदे इसमें बाइंड ऑफ कर रखे हैं या शोल्डर कट कर रखा है उसी के ऊपर से आप इसमें देखिए ऐसे करते हुए एक एक चेन के ऊपर एक एक फंदा यहाँ ऐसे उठाते जाएंगे, तो इससे आपकी गोलाई बहुत बढ़िया आएगी शोल्डर की। ये देखिए ऐसे करते हुए इसकी मेज़रमेंट का ही रहता है, बाकी ये बनाना बहुत इजी होता है शोल्डर। तो यहाँ पे ये देखिए आपकी चेन बहुत बढ़िया आ रखी है, तो आपका ये फंदे उठाने का भी इजी रह होगा। ये देखिए ऐसे, तो ये ऐसे करते हुए यहाँ तक देखिए आपका चेन का बहुत बढ़िया आ रखा है, जहाँ तक आपने घटाई कर रखी है तो यहाँ तक फंदे उठा लीजिए इजीली। फिर आगे भी ये सारे आराम से ऐसे ही उठाते हुए यहाँ पे आपका शोल्डर का जॉइंट है, ये देखिए यहाँ तक आपको 50 फंदे उठा लेने हैं, फिर हम शोल्डर के ऊपर ऊपर एक यहाँ पे जॉइंट है, एक फंदा वहाँ उठाएंगे। तो पहले यहाँ तक फ्रेंड्स आप 50 फंदे उठा लीजिए अगर इसी मेज़रमेंट के आप जैकेट बना रहे हैं। अगर आपकी अलग से मेज़रमेंट है तो उसी हिसाब से आप फंदे बढ़ बढ़ा या घटा सकते हैं। तो चलिए ये मैं उठा लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने एक साइड के जो हैं इसके आर्म होल के 50 फंदे ये उठा लिए हैं यहाँ पे, ये देखिए। और ये आ गया हमारा शोल्डर का जॉइंट। तो यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया था कि जॉइंट पे हम एक अलग से फंदा उठा लेंगे, बिल्कुल जॉइंट के ऊपर ऐसे। देखिए आप, यहाँ पे मैंने बिल्कुल जॉइंट के ऊपर एक फंदा उठा लिया है। तो अब हमारे इधर वाले शोल्डर जो है, इधर वाला आर्म होल है, हाफ है ये रह गया है। तो इधर भी आपको ऐसे ही फंदे उठाने हैं जैसे मैंने आपको बताया है। पचास हमने यहाँ उठा लिए हैं, एक हमने इसके ऊपर उठा लिया है जॉइंट पे, और पचास फंदे ही आपको इधर वाली साइड यहाँ तक उठा लेने हैं। ये देखिए, ये उठा लेंगे। तो ये मैं उठा लेती हूँ। फंदे उठाना तो मैंने बता ही दिया आपको, बहुत इजी होता है ये, कोई दिक्कत नहीं। बस आपके डिस्टेंस थोड़ा सा आपको सही करके रखना पड़ता है ताकि इसमें होल ना आ जाए। ये देखिए, ऐसे करते हुए आप इजीली स्टिचेस उठाते जाइए। देखिए ऐसे। तो ये इधर भी उठा लीजिए, मैं उठा लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे पूरे राउंड शेप के जो यानी कि पूरे आर्म होल के ये फंदे टोटल उठा लिए हैं। तो यहाँ पे ये टोटल फंदे जो हैं पूरे पचास इधर के, पचास इधर के और एक बीच में जॉइंट पे उठाया है। तो टोटल ये फंदे फ्रेंड्स सौ वन हंड्रेड वन यानी कि यानी कि एक सौ एक फंदे ये मैंने टोटल उठा लिए हैं। आप अपने आर्म होल के हिसाब से ही फंदे उठाइएगा इसमें, मैंने आपको इसीलिए सारी मेज़रमेंट अच्छी तरह से बता दी है। तो ये देखिए फंदे उठ गए हैं। और फ्रेंड्स आप बहुत सीधा सा होता है ये, सीधी साइड से आपको फंदे उठाने होते हैं। ये देखिए उल्टी साइड से फंदे उठाना नहीं स्टार्ट करते हैं, सीधी साइड से आप फंदे उठाते हैं। तो इसका क्या होगा कि जो अब आपकी सिलाई आएगी पहली, वो रॉन्ग साइड में आएगी। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपके ये फंदे उठ चुके हैं, ये रॉन्ग साइड में हम आ गए हैं। यहाँ पे ये देखिए, यहाँ से आप अपना बॉर्डर बुनना स्टार्ट करेंगे और जितनी लाइनें हमने नेक के बॉर्डर में डाली हैं उतनी ही इस बॉर्डर में डालेंगे। तो आठ सिलाइयाँ मैंने डाली हैं उसमें नेक में, आपको बताया था। नौवीं सिलाई पे मैंने इसको बाइंड ऑफ कर दिया था। तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स, बॉर्डर जो है आपने पहले ही इसका सीख लिया है। ये देखिए ये बॉर्डर मैंने आपको पहले ही इसका बता दिया था कि ऐसे आपको बॉर्डर बनाना है, तो ऐसे ही आप बॉर्डर इसका बना लीजिए। तो इसमें जो आपके शोल्डर होंगे, आर्म होल है जो, इसमें आपको साइडें स्मूथ रखने की भी ज़रूरत नहीं है, जैसे भी आप इसमें स्टार्ट कर सकते हैं। तो इसको देखिए ऐसे करते हुए आप किसी भी फंदे के साथ बुनते हुए स्टार्ट कर लीजिए, ऐसे जैसे मैंने उल्टे के साथ स्टार्ट कर लिया है। तो ऐसे बुनते हुए आप इसमें, जैसे मैंने आपको बॉर्डर बता दिया था कि कैसे बनना है ये, ऐसे बुनते हुए इसमें आप आठ सिलाइयाँ डाल लीजिए। फिर मैं आपको बॉर्डर दिखाऊंगी और साथ में बाइंड ऑफ करना भी बताऊंगी। वैसे बाइंड ऑफ करना भी मैं उसमें नेक वाले बॉर्डर में बहुत अच्छी तरह से बता चुकी हूँ, पर फिर भी थोड़ा सा मैं आपको बताऊंगी। तो ये आठ सिलाइयाँ आप बुन लीजिए बॉर्डर की, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने आर्म होल के बॉर्डर की आठ सिलाइयाँ बुन के कंप्लीट कर ली है। ये मैंने ऊपर से थोड़ा बंद भी करना स्टार्ट कर दिया है, इसमें थोड़ा ही बताना मैं आपको बता दूंगी। आठ सिलाइयाँ कंप्लीट करने के बाद जब आपकी पूरी आठ सिलाइयाँ हो जाए तो आप अपने हिसाब से भी इसमें डाल सकते हैं, दस भी डाल सकते हैं, पर आपको ओड नंबर की सिलाई में इसमें बंद करना है। जैसे कि मैंने नेक के बॉर्डर में भी ये सारा पहले बता चुकी हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, आठ सिलाइयाँ कंप्लीट हैं और मैंने नौवीं सिलाई पे इसको बाइंड ऑफ करना स्टार्ट कर दिया है। बाइंड ऑफ का थोड़ा ही काम आपको सीखना है, बाकी बहुत इजी है। तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे पूरा इसको बाइंड ऑफ करती हुई लास्ट तक यहाँ पहुँच चुकी हूँ। तो ये जो बाइंड ऑफ है ये आपको ओड नंबर की सिलाई पर ही करना है। जहाँ तो आप ग्यारह ग्यारहवीं सिलाई पे इसको बंद करेंगे या फिर आप इसको नौवीं सिलाई पे बंद करेंगे। तो यहाँ थोड़ा सा बताने वाला है, मैं आपको बता देती हूँ। तो ये मेरा बाइंड ऑफ हो रहा है। तो यहाँ पे सिर्फ आपको क्या करना है, ये जो देखिए सीधा फंदा है यहाँ पे, अब आगे सीधा फंदा है तो आपको ये सीधा बुनते हुए, ये देखिए सीधा बुन लेंगे आप ऐसे, और यहाँ पे इसके ऊपर से निकाल देंगे ऐसे। फिर आगे आपका देखिए उल्टा फंदा है तो आपको इसको उल्टा ही बुनना है। ये देखिए इसमें आपकी फिनिशिंग है जो बिल्कुल अलग से आएगी, बॉर्डर बॉर्डर की चेन सी बन के नहीं आएगी एक सार सी। तो यहाँ पे आप इसको ऊपर से निकाल देंगे। बस यही फ़र्क है जो हम आम इसको करते हैं चेन बनाते हुए, सीधा सीधा बुनते हुए। इसमें आपको क्या करना है, उल्टा और सीधा बुनना है। देखिए ऐसे, अगर आप सीधा सीधा बुनते हुए बॉर्डर बाइंड ऑफ करेंगे तो इसका अलग से लुक आएगी, वो अच्छा नहीं लगेगी। आप चाहें तो करके भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए आगे मेरा उल्टा फंदा है तो मैं इसको उल्टा बुनूंगी, देखिए ऐसे, और यहाँ ऊपर से निकाल दूंगी। सीधे को सीधा बुनना है आपको और उल्टे को उल्टा बुनते हुए इसमें बाइंड ऑफ बनाना है। ये देखिए अब ये सीधा फंदा है लास्ट में, तो इसको मैं सीधा बुन लूँगी।
अभी मैं आपको इसका बाइंड ऑफ दिखाऊंगी भी, ये थोड़ा अलग तरीके से आता है। ये हम इसी बॉर्डर में करते हैं क्योंकि इसकी लुक फिर अलग से आती है। तो यहाँ पे ये देखिए हमारा बाइंड ऑफ कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ से हम इसमें से निकाल देंगे धागे को, ये देखिए ऐसे फंदे में से यहाँ पे ये कंप्लीट हो चुका है। तो अभी मैं आपको इसकी चेन दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, आपने रॉन्ग साइड से, ये देखिए उल्टी साइड है, ये रो नंबर नाइन हमारी उल्टी साइड में आई थी, तो उल्टी साइड से हमने बंद किया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये देखिए ये लास्ट जो आपका आया है, ये आपका देखिए एक उल्टा है एक सीधा बुनते हुए आपका बाइंड ऑफ आया है, कोई सीधी चेन सी नहीं बन के आई है। ये देखिए इधर को बिल्कुल ऊपर वाली साइड चेन आई है, नहीं तो यहाँ से चेन आ जाती वो अच्छी नहीं लगती। और स्पेशली इस वाले बॉर्डर में जो माउस स्टिच का बॉर्डर है, इसको आपको ऐसे ही बंद करना है। जैसे आपकी दो सिलाइयाँ एक डिज़ाइन की कंप्लीट हो जाती है तो अगली जो आपकी पैटर्न की सिलाई शुरू होनी है तो फिर वो ऐसे ही करते हुए एक सीधा एक उल्टा करते हुए आप इसको इसका बाइंड ऑफ बनाएंगे। तो ये बिल्कुल अलग तरीके का आता है जो कि बहुत सुंदर लगता है। और फ्रेंड्स इसी के साथ ही ये हमारे जैकेट के सारे वीडियोस कंप्लीट होते हैं। तो अब आप इजीली बना लेंगे। अब इस बस इसमें साइड सिलाई है, ये बहुत ईजी है, दोनों तरफ से आपको जोड़ना है, बाकी आपका सिलाई करने वाला कुछ नहीं है। बस यहाँ से आप सिलाई कर लेंगे तो आपका, और बटन लगा लेंगे तो आपका ये काम पूरा है। अब आप बना लीजिए और पहनिए, और please subscribe, like and share. Thank you.